Hello Friends, मेरा नाम है DHIRAJ KUMAR और मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूं इस क्लास में। आज का हमारा टॉपिक है new pattern coding and decoding. क्या है हमारा, देखो यहाँ पर NEW PATTERN CODING DECODING। आज इसके हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे। आज मेरे पास अगेन आपके पास दो क्वेश्चंस हैं, तो इनको सॉल्व करेंगे। देखो इस, इस सीरीज़ में क्या कर रहे हैं हम, pre to mains, pre to mains मतलब बैंकिंग एग्जाम में जो आपका प्री एग्जाम होता है और मेंस तक जितनी भी टाइप की Coding Decoding आ सकती है, मेनली तो आपकी मेंस में न्यू पैटर्न ही आती है। तो मैंने न्यू पैटर्न पे काफ़ी मतलब फोकस किया और इसके काफ़ी क्वेश्चन इसके करा दिए और काफ़ी कराऊंगा आगे। तो इसमें बेसिक टू हाई कर रहे हैं, तो अब हमारा थोड़ा लेवल इसका बढ़ चुका है। ये न्यू पैटर्न है, इसका पार्ट नंबर एट है। तो देखते हैं सीधा हम आज का क्वेश्चन क्या है। देखो देखो आज का क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो ये सब इससे पहले ही आप देख सकते हैं, अगर आपको पजल्स है, पजल्स करनी है प्री की, तो ये मेरी सीरीज़ चल रही है, मतलब हंड्रेड प्लस सीरीज़ चल रही है। इसके अंदर मैं पजल करवा रहा हूँ, तो शायद इसकी मेरे, मेरे हिसाब से पच्चीस छब्बीस से ज़्यादा क्लासें हो चुकी हैं, तो इसको देख सकते हैं। तो देखो सबसे पहले ही क्वेश्चन आता है, जैसे ही मेरे सामने क्वेश्चन आया तो इसके मैंने Concepts आपको कराए हुए हैं। आपको Concepts करे होंगे तो आप इजीली इसको कर सकते हो, नहीं करे हो तो शायद मेरी थर्ड या फोर्थ नंबर की दो क्लासें हैं, वो Concepts पे बेसिस पर है। एक फिफ्टी मिनट से ऊपर है, दूसरी भी है आपकी ट्वेंटी थर्टी मिनट्स की है, वो देख लेना। उसमें सिर्फ कॉन्सेप्ट, Concepts कराए हैं कि किस तरीके से हम कोड को, लॉजिक को पहचानते हैं। तो देखो क्या करना है आपको, इस वीडियो को दो, दो से तीन मिनट तक के लिए पॉज करें और फिर इसको ढूंढने की कोशिश करें लॉजिक को। तो देखो आपने शायद इस वीडियो को पॉज करा होगा और देखा होगा। देखो मैं बताता हूँ क्या करना होता है। देखो सबसे पहले तो हमारे वर्ड दे रखे हैं, जैसे कि ये म्यूजिक, देन नेचुरल, क्या मैं क्या लिखा मेडिसिन। तो इसी तरीके से पहला रो है, ये दूसरी, तीसरी, मतलब तीन रो दे रखी हैं। इसमें चार वर्ड, इसमें चार, इसमें चार, और सारे वर्ड आपके रिपीट नहीं है, तो मतलब कि आपकी न्यू पैटर्न की है ये। तो आप देखो कि क्या हो सकता है। देखो म्यूजिक से हो सकता है इसके सामने दिया हो यही कोड बनाया हो, हो सकता है, पक्का नहीं है, पर ये भी हो सकता है म्यूजिक से ये वाला भी कोड बनाओ, ये भी, ये भी, कोई सा भी हो सकता है, तो अभी हमें नहीं पता। तो देखो करना क्या होता है इसके अंदर। देखो अब इसके अंदर अगेन क्या पूछा गया है, अगेन इसके अंदर पूछे गए हैं कि एक तो आपके नंबर्स हैं और दूसरे आपके हैं लेटर। तो देखो नंबर्स और लेटर के लिए मैंने बताया था, सबसे पहले हम नंबर्स को ऑब्जर्व करते हैं। तो इस पूरे में नंबर्स को मतलब कि वो करो, ऑब्जर्व करो क्या है। देखो नंबर्स किस तरीके के, देखो मेरा एक ट्वेंटी वन दे रखा है, एक फाइव, एक ट्वेंटी वन, एक नाइन, एक नाइन, पाँच, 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 एक, पंद्रह, पाँच। आप देखोगे पाँच पाँच काफ़ी रिपीट हो रहा है। तो अब साथ में हम क्या देखते हैं, देखो ये नंबर्स हैं, सारे नंबर्स दिए हुए हैं, जितने भी नंबर्स दिए हैं ट्वेंटी सिक्स से तो कम है इनकी प्लेस वैल्यू। तो जैसी ट्वेंटी सिक्स से प्लेस वैल्यू आपकी कम होती है तो मेरे दिमाग में सबसे पहले लॉजिक ये हिट होना चाहिए, हो सकता है इसने किस वर्ड है, जैसे मान लो ये वर्ड दे रखा है, इस वर्ड में से किसी लेटर की स्पेसिफिक लेटर हो सकता है, वो फर्स्ट हो, साल सेकंड लास्ट हो, कुछ भी हो, उसकी प्लेस वैल्यू दे दी हो। तो अब मैं क्या करूँगा, देखो मैं ट्वेंटी वन देखूँगा, ठीक है, ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन आपको पता है किस पे आता है, अब सबको पता है ये प्लेस वैल्यू याद होनी चाहिए, ट्वेंटी वन आता है यू। अब मैं यू को सर्च करूँगा इन सभी वर्ड में, जरूरी नहीं है इसके सामने हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। तो देखो म्यूजिक में यू है, हाँ है, मतलब स्टार्टेड फ्रॉम सेकंड से दे रखा है, ठीक है।
नाइन में नहीं दे रखा, नेचुरल में यू आ रहा है, ठीक है, पर ये वर्ड का भी पता नहीं, और और मेडिसिन में यू है नहीं, तो अभी एक वर्ड से मैं डिसाइड नहीं कर पाऊंगा शायद ये कौन सा दे रखा है। अब मैं पाँच लूँगा, देखो पाँच, फाइव, फाइव मैंने जैसे ही लिया, देखो फाइव मतलब ई की वैल्यू होती है, देखो इसमें तो ई है नहीं, इसमें भी ई नहीं है, इसमें ई है, मगर इसमें तो देखोगे ना आप, ये वाला ई आ रहा है, इसमें ये ई आ रहा है। आगे चलता हूँ, अब है इक्कीस, देखो इक्कीस दो बार आया है, तो जैसे इक्कीस दो बार आया तो मेरे समझ आ गया कि इक्कीस दो बार है, तो यू की वैल्यू तो देखो इधर भी यू की थी, इधर भी यू की थी, और यू इन दोनों में ही है, देखो यू इसमें भी, इसमें भी, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है। तो अब मुझे शायद थोड़ा थोड़ा कंफर्म हो रहा है कि शायद म्यूज़िक की वैल्यू यही हो और, और नेचुरल की वैल्यू यही हो, ठीक है। अब मैं आगे चलता हूँ, आगे मैं चला, देखो नाइन नाइन आपको पता आई में होता है, देखो आई इधर है, इसको छोड़ो, क्योंकि अगर आई आपने इधर ले लिया तो यू नहीं ले पाओगे, ये आपका एक यू कम पड़ जाएगा। तो इधर आई मैं चेक नहीं करूँगा, इधर भी नहीं करूँगा, इधर आई चेक करूँगा, इधर आई है नहीं, इधर है। तो अब मुझे पता चल गया कि इसी वर्ड में ना, इसी वर्ड में इसने आई की प्लेस वैल्यू ले ली, इसमें यू की ले ली, इसमें ई की ली है और इसमें यू की। तो अब देखो मुझे पता चल रहा है ये सारे के सारे वोवल हैं, ठीक है, और वोवल ही होते हैं, आपको पता है ए ई आई ओ यू, ये इक्कीस पे, ये पाँच पे, इक्कीस पे, नौ पर है। तो आप देखो इसमें कितने वोवल हैं, देखो इसमें म्यूजिक में है दो वोवल, एक यू है एक आई है, तो आई होती है नौ पे प्लेस वैल्यू, यू कितने पे होती है इक्कीस पे, तो हो इसने शायद हाईएस्ट के लिए है। अब क्रॉस वेरीफाई मैं इधर करूँगा, देन में देखो एक ही वोवल है, ठीक है, हाईएस्ट यही होगा। नेचुरल में देखोगे कितने वोवल हैं, नेचुरल में देखो ए बी है और एक ये इधर ए है, तो ए कॉमन हो गया, छोड़ो, एक यू है तो यू हाईएस्ट ले लिया, ठीक है। और मेडि मेडिसिन में कितना है, देखो मेडिसिन में अगेन आप देखोगे ई क्या है यहाँ पर, देखो ई दिया है और आई है, देखो ई और आई है, तो अगेन आप देखोगे इसमें हाईएस्ट। तो अब शायद मुझे एक लॉजिक पता चल रहा है कि हाँ इसने हाईएस्ट वोवल का दिया। और देखो अगर आपका ऑब्जर्वेशन अच्छा है तो आप पहले में ही पहचान जाओगे। देखो यहाँ पर इक्कीस पाँच, इक्कीस पाँच, इक्कीस नौ, यहाँ पर नौ पाँच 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 एक, मतलब सारे वोवल्स ही दिए हैं। तो ये तो पता ही वोवल्स के ही प्लेस वैल्यू पर हमने अभी ऊपर का जब कंक्लूजन करा तो उससे पता चला हाईएस्ट ही। अब हम दूसरे में रीचेक करेंगे। ईटिंग में देखो, ईटिंग में कितना आता है, देखो तीन वोवल हैं, ए ई आई, तो आई का हो गया नौ, ठीक है। वेजिटेबल में देखो कौन सा वोवल है, देखो ए है और ई तीन बार दिया है, तो यानी कि ई की पाँच आ गई। मिक्स में कितने वोवल्स हैं, देखो दो हैं, तो हाईएस्ट कौन सा ई आ गया। हेल्थी में देखो हाईएस्ट कौन सा ई है आ गया। हेल्थ में देखो अगेन ई है, एंड में एक ही है, मतलब ए है। और मनी में कौन सा ओ है पंद्रह पर। और बैलेंस में देखोगे तो ई है। तो अब हमें मतलब नंबर्स तो पता चल गए, नंबर्स किस लॉजिक पे दिए हैं। हमारा जो नंबर दिया है वर्ल्ड में हाईएस्ट, वर्ल्ड में हाईएस्ट वोवल का प्लेस वैल्यू ले लिया। अब जैसे ही हमें पता चलता है और हमें साथ में यही पता चल गया जो इनके कोड हैं सामने ही दिए हैं, तो अब हमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो अब मैं आगे चलता हूँ किस पे, लेटर पे। अब लेटर को मैं ऑब्जर्व करूँगा। देखो लेटर आपके अगेन ये देखो C H L N L C इसी तरीके से दिए हुए हैं। तो देखो सबसे पहले प्रेफरेंस मेरा होता है जब लेटर दिए होते हैं तो जैसे नंबर ऑब्जर्व करते हैं वैसी लेटर को। तो देखो अब इनको कैसे देखना है, मतलब कि नंबर सी देखो, आप देखो इनमें कहीं सी दिया हुआ है और आपको पता है इसी के सामने सी आएगा, तो अब मेरे लिए ईजी हो गया। और तो देखो सी देखो ये दे रखा है, ठीक है, एच ये दे रखा है, ठीक है, मतलब ये तो लास्ट में आया या फर्स्ट में आया, अभी पता नहीं क्या चल रहा है। देखो एल फिर लास्ट में ले लिया, सी देखो इस बार मिड में ले लिया, मतलब बीच का कोई है, मतलब कि फोर्थ फ्रॉम राइट हैंड से। और देखो जी इधर देखो कहाँ से ले लिया, लास्ट वाला। बी देखो, बी अगेन आपका थर्ड से है, ये थर्ड से राइट से तीसरा, के आपका यहाँ से आ रहा है, एच ये पहला वाला ले लिया, इसमें पैच पहले वाला, इसमें डी देखो लास्ट वाला, मनी में पहला वाला एम और बी इसमें पहला। तो आप देखोगे कोई स्पेसिफिक क्या कहते हैं लॉजिक पे तो है नहीं। एक बार सी इसने लास्ट में लिया तो एच इसने देखो कौन सा ले लिया, सेकंड फ्रॉम कहाँ से, लेफ्ट हैंड से। तो अब मुझे इसको देखना है किस तरीके से लिया गया। देखो आप म्यूज़िक में देखोगे ढंग से देखो, म्यूज़िक में सी सबसे छोटा आपका क्या है, कंसोनेंट है, ठीक है। हाँ तो हो सकता है जैसे इसने नंबर के लिए सबसे बड़े क्या कहते हैं वोवल का प्लेस वैल्यू ले लिया, ऐसी हो सकता है इसने क्या कहते हैं आपके लेटर के लिए सबसे छोटा कंसोनेंट लिया। चलो ये चेक हो रहा है। देन में देखो, देन में आप देखोगे तो सबसे छोटा कंसोनेंट कौन सा है, देखो यहाँ पर कंसोनेंट ही लिया है, ये मेरे को पक्का पता चल गया। अगर सबसे छोटा लेटर लेता तो ई आता, तो एच है, मतलब कि एच आपका सबसे छोटा कंसोनेंट है। नेचुरल में अगेन एल है, मेडिसिन में अगेन सी है, ठीक है, ईटिंग में जी है, वेजिटेबल में देखो बी आता है, मेक्स में के है, हेल्थी में एच है, हेल्थ में एच है अगेन। कंसोनेंट की बात कर रहा हूँ मैं, लेटर की बात नहीं कर रहा। और एंड में देखोगे तो डी है सबसे छो, छोटा कंसोनेंट है, बल्कि देखो सबसे छोटा लेटर तो ए है, और ये इस मनी में एम है और बैलेंस में। तो अब मुझे देखो लॉजिक फाइंड हो गया। जब लॉजिक फाइंड हो जाता तो अगेन आपके इसके कितने क्वेश्चन पूछेगा, पाँच पूछेगा। तो क्या मिला देखो इस वर्ड में क्या मिला है, सबसे बड़े कंसोनेंट मतलब कि वोवल का प्लेस वैल्यू ले रखा है, मतलब नंबर। और लेटर के लिए क्या करा है, वर्ड में सबसे छोटे कंसोनेंट को उसने लिया है। देखो अब देखते हैं, देखो अब ये, अब हम इजीली इनके कोड फाइंड कर सकते हैं। देखो बोथ, बोथ में सबसे पहले वोवल, देखो वोवल एक ही है, तो हम सबसे बड़ा वोवल हमारे लिए क्या होगा, पंद्रह ही होगा। देखो पंद्रह का कहाँ पर है, यहाँ पर नहीं है, यहाँ नहीं है, तो यही हमारा आंसर होगा। और हम रीचेक कर सकते हैं, देखो कंसोनेंट सबसे छोटा कौन सा है, बी, तो पंद्रह बी मेरा इसका कोड है, ये आ गया। आगे चलता हूँ टू डे, टू डे में तो आप देखो सबसे छोटा क्या कहते हैं, सबसे क्या कहते हैं छोटा लेटर कौन सा है, लेटर तो डी है, आ गया, तो डी इधर है, नहीं है, इधर नहीं है, तो ये वाला ही होगा। और सबसे बड़ा कंसोनेंट मतलब वोवल कौन सा है, पंद्रह है, ए और ई में पंद्रह ही तो बड़ा है वोवल, तो ये आएगा पंद्रह डी। आगे चलते हैं, वर्ड में चलते हैं। वर्ड में आपको अगेन सबसे बड़ा क्या कहते हैं नंबर के लिए वोवल लेना पड़ेगा। देखो सबसे बड़ा वोवल क्या है, इसमें ओ ही है, तो पंद्रह आ गई, तो पंद्रह यहाँ पर नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, ये, ये दोनों भी हो, हो सकता है। पर यहाँ पर देखो कि कंसोनेंट सबसे छोटा कौन सा है वर्ड, वर्ड में देखो, वर्ड में है W O R D, D होना चाहिए पंद्रह डी, तो ये ऑप्शन नंबर ई। आगे चलते हैं ऑप्शन क्वेश्चन नंबर फोर में बट है, ईजी है अगेन, छोटा आपका क्या कहते हैं वर्ड है ये, तो देखो बट है, बट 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 में देखो सबसे बड़ा वोवल की प्लेस वैल्यू कौन सा है, इक्कीस या यू पे आया, तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो यही हमारा आंसर। आगे चेक करने की जरूरत नहीं, आप करना चाहो तो बट में सबसे छोटा क्या कहते हैं कंसोनेंट कौन सा है, बी है। आगे चलते हैं, लास्ट है हमारा कम है। कम में देखो सबसे बड़ा वोवल कौन सा है, देखो ई है, ओ है, ओ है, ओ की प्लेस वैल्यू पंद्रह होती है, तो पंद्रह यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, ये तीनों में से हो सकता है। अब हमें सबसे छोटा कंसोनेंट देखना पड़ेगा। देखो कम में सबसे छोटा कंसोनेंट कौन सा है, सी और एम है, सी एम में से कौन सा होगा, सी होगा, तो पंद्रह सी इस तरीके से हमारा आंसर हो गया। तो देखो इस तरीके से लॉजिक पहचानने होते हैं, ये आपका एक नया तरीके का लॉजिक था, एग्जाम में कई बार ये भी बना हुआ। देखो अब मैं आपको सामने एक दूसरा क्वेश्चन लेके आऊँगा। ये देखो ये क्वेश्चन है, इसमें क्या है, देखो इसमें सिंबल है और आपके क्या है नंबर है। तो अगेन आपको क्या करना है, इसके लिए दो मिनट के लिए, दो से तीन मिनट वीडियो को पॉज करें और उसका कोड सर्च करें। तो देखो आपने करा होगा, अब मैं देखो बताता हूँ। देखो मैंने सबसे पहले बताया था जब भी कभी सिंबल आए तो आप सिंबल देखो, सिंबल में कितने दे रखे हैं। देखो इसमें क्या दिया, at the rate, at the rate और ये डॉलर एट द रेट, ठीक है, at the rate dollar at the rate at the rate at the rate dollar dollar dollar. तो अब मुझे पता चल गया यहाँ पर मेरे पास कितने सिंबल हैं, दो सिंबल हैं, एक तो एट द रेट है, एक डॉलर है। तो मैंने बताया जब भी दो सिंबल होते हैं जनरली वो क्या लॉजिक लगा सकता है। मैंने बताया था जैसे प्रीवियस क्लास में करा था, तो हो सकता है वर्ड हमारा स्टार्ट किससे हो रहा हो, क्या कहते हैं किसी क्या कहते हैं वोवल से या कंसोनेंट से, तो उसका ले रखा। तो देखता हूँ मैं, देखो यहाँ पर वर्ड किससे स्टार्ट हो रहा है, सबसे पहले लॉजिक यही फाइंड करना होता है, कंसोनेंट से, तो कंसोनेंट के लिए हो सकता है इसने एट द रेट दिया हो, ठीक है, मैच हो रहा है। जी से स्टार्ट हो रहा है, मैच हो रहा है, और ई से हो रहा है, देखो क्या आ गया आपका डॉलर, और एन से हो रहा है ये आ गया। तो देखो अब पहली लाइन में हमारा मैच हो गया। अगर वर्ड हमारा स्टार्ट है क्या कहते हैं कंसोनेंट से, तो हमारा आ गया एट द रेट, अगर वोवल से है तो डॉलर आ गया। मगर देखो ज़्यादातर स्टूडेंट एक आध लाइन इसको चेक करते हैं और फिर वो लॉजिक फाइंड कर देते हैं, मगर ऐसा नहीं करना कि ये लॉजिक्स तीनों दो लाइन हो रहे हैं, दो पे भी करना है कि अप्लाई हो रहा है नहीं हो रहा है। देखो जी पे गया, जैसे ही मैं जी पे गया तो यहाँ पर तो डॉलर आ रहा है, और बल्कि जी पर तो मेरा मतलब कि और डॉलर पे तो मतलब मेरा वोवल से स्टार्ट होना चाहिए, तो ये लॉजिक मेरा फेल हो गया। जैसे ये लॉजिक फेल होता है तो दूसरा लॉजिक मेरा आता है, जैसे मैंने स्टार्टिंग से चेक करता है ऐसे ही मैं एंड से चेक करूँ। अगर वर्ड हमारा एंड हो रहा है किससे, किसी वोवल से, तो उसके लिए कुछ कोड होगा, एंड हो रहा है कंसोनेंट से तो उसके लिए कुछ कोड होगा। अब देखो ये बैठ रहा है किससे एंड हो रहा है, कंसोनेंट से, तो मतलब कि कंसोनेंट के लिए मैंने मान लिया फिलहाल रफली एट द रेट है। इधर किससे हो रहा है, वोवल से, इधर भी एट द रेट दिया, तो मतलब ये दो लॉजिक मेरे फेल हो गए। मतलब जो अभी मैं सोच रहा था सबसे ईजी क्वेश्चन आता है आपका किस पर, सिंबल पर, जब दो सिंबल दिए हों तो वो दोनों लॉजिक फेल हो जाते हैं। अब मुझे क्या करना है, देखो मैंने आपको एक बेसिक क्लास कराई थी दो, उसमें मैंने Concepts में बताया था और लॉजिक के मतलब कि सिंबल्स के लिए क्या क्या लॉजिक हो सकते हैं। देखो हमारा एक तो सबसे पहले स्टार्टिंग वर्ड विद किससे, वोवल या एंड विद वोवल, इसी तरह से कंसोनेंट, तो ये लॉजिक फेल हो गए। तो अब मैं क्या करता हूँ, इन वर्ड में ना जो वर्ड दिया है इनके क्या कहते हैं वैल्यू, मतलब कितने लेटर हैं इनको काउंट करता हूँ, शायद उससे कुछ मिल जाए। देखो बेटर है, बेटर में कितना है, एक दो एक दो तीन छः लेटर हैं इसमें, इसमें कितने चार हैं, इसमें कितने इंग्लिश में देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। और इसमें कितने नन में चार। इसी तरह से ग्रीन में जाओ, ग्रीन में कितने देखो पाँच, येलो में एक दो तीन छः, डन में है चार, सम में चार, और नीदर में देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात, एंड में तीन, फॉलोइंग में देखोगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ है, और बैलेंस में एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। देखो इस तरीके से आया। तो मैंने एक लॉजिक बताया था, अगर आपका कोई वर्ड दिया, वर्ड में लेटर काउंट करोगे उसके इवन और ओड पर भी वो कभी-कभी सिंबल डिसाइड करता है। तो देखो अब देखो इवन मैंने मान लिया इवन ही होता है सिक्स, सिक्स के लिए मतलब इवन है, अगर इवन आपका काउंटिंग ऑफ लेटर आएंगे तो इसके लिए हैश है, ठीक है। इधर इवन है देखो, हाँ इधर भी हैश आ रहा है, इधर ओड है देखो, इधर सात है तो डॉलर ये मैच हो रहा है अभी तक। इधर इवन है, इधर ये मैच हो रहा है, पहली लाइन में तो मैच हो रहा है, अब दूसरी में करके देखते हैं। ग्रीन में कितने, ग्रीन में पाँच है तो डॉलर, देखो ओड के लिए डॉलर आ रहा है ना, इंग्लिश में सात थे, इधर ओड है। येलो सिक्स, ठीक है, ओड के लिए एट द रेट, चार के लिए एट द रेट, ठीक है, फिर चार के लिए again at the rate, neither में सात आए डॉलर, एंड में कितने आए हैं तीन डॉलर, मतलब ओड के लिए, फॉलोइंग में सात, बैलेंस में सात। तो इस तरीके से हमें लॉजिक मिल गया। मतलब हमें लॉजिक अब सिंबल का क्या मिला, अगर वर्ड है मतलब लेटर दिया है, मतलब वर्ड दिया है, वर्ड में अगर काउंटिंग ऑफ लेटर करेंगे, अगर ऑड है, ऑड है तो मेरा लिया इसने, क्या लिया इसने, इसमें क्या कंसीडर किया डॉलर। अगर इसने इवन को काउंट करा तो इवन में लिया एट द रेट. तो देखो ये मेरा सबसे पहले तो ये मतलब मिल जाते हैं, क्या कहते हैं सिंबल। अब मैं देखो नंबर ऑब्जर्व करूँगा, अगेन मैंने नंबर ऑब्जर्व करे दो पाँच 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 पाँच, देखो पाँच पाँच बहुत बार आ रहा है, पाँच एक सात एक। अब जब आप देखोगे पाँच पाँच आ रहा है तो पाँच की वैल्यू किसी ई की होती है, और ये देखो इस तरीके से सात है। तो मेरे को मेरे को समझ आ रहा है कि इसमें जब नंबर चेक करने होते हैं, नंबर चेक करने के लिए अभी सारे छब्बीस से छोटे, तो हो सकता है किसी की वर्ड में किसी लेटर की स्पेसिफिक वैल्यू दी हो। तो देखो हम मैं चलता हूँ बैटर पे, सबसे पहला वर्ड है तो बैटर में टू आ रहा है, बी की बैलेंस वैल्यू होती है टू, ये देखो आ गया। और ई कितने पे आता है पाँच पर, ये आ गया। अगेन ई आया पाँच पे, ई आया लास्ट पे। तो देखो इधर तो फर्स्ट पे ले रहा था, इधर लास्ट में लिया, फिर इधर फर्स्ट में लिया, इधर लास्ट में लिया। अब आगे चेक करता हूँ, इधर ई आया, देखो इधर तो ना फर्स्ट में ना लास्ट में, ये ई दो हैं तो इनमें से कोई एक होगा। इधर ई है देखो सेकंड है फ्रॉम फर्स्ट से, इधर ई है लास्ट में, इधर ही है लास्ट में, नीदर में कौन सा है देखो लास्ट, इधर ए दे रखा है, एक की प्लेस वैल्यू एक फर्स्ट, जी किस मतलब सात किस पे आता है, सात आपको पता ही है जी पर आता है ये लास्ट वाला, और बैलेंस में देखो ए यहाँ पर है मिड में। तो आप इसको अच्छी तरह से देखोगे तो पता चल रहा है कि हो सकता है इसने सबसे छोटा जो लेटर है ना, लेटर, लेटर में मतलब लेटर लेना है। देखो मैं इस, इस बार क्या बोल रहा हूँ, लेटर ना मैं कंसोनेंट बोल रहा हूँ ना मैं वोवल बोल रहा हूँ, मैं लेटर बोल रहा हूँ, मतलब कि सबसे छोटा लेटर। आपको पता है लेटर तो सारे काउंट होते हैं ना, उसमें वोवल भी आते हैं कंसोनेंट भी आते हैं। तो लेटर की प्लेस वैल्यू दे रखी है, देखो सबसे छोटा बैटर में बी है तो दो आ गया, और गॉन में ई है तो इसका आ गया, तो इंग्लिश में पाँच है, इसमें नन में ई आता है, और ग्रीन में ई है, येलो में अगेन ई आया सबसे छोटा, डन में, डन में आप देखोगे तो डन में देखो यहाँ पर चार है, तो ये देखो ये मिस प्रिंट है, इसको छोड़ देना अभी, ये डन में इधर चार आना चाहिए था, और सब में देखोगे पाँच है, नीदर में ई है तो वो एंड में एक है, फॉलोइंग में सात है और बैलेंस में एक है। तो हमारे सारे कोड मैच हो गए। तो डन को छोड़ देना, शायद ये मिसप्रिंट हो गया, डन के लिए नंबर चार आना चाहिए। तो हमें लॉजिक क्या मिला, अगर हमारा सिंबल के लिए मिला कि वर्ड है, वर्ड, वर्ड में हम काउंट करेंगे लेटर अगर ई वन है, ई वन के लिए ये दो हैश क्या कहते हैं एट द रेट, और ऑड के लिए हैश, और वर्ड में सबसे छोटा जो क्या कहते हैं लेटर दिया उसकी प्लेस वैल्यू। अब इस पे क्वेश्चन पूछेगा, देखो बेसिस पे देखो क्वेश्चन देखते हैं। बुक है, बुक में सबसे छोटा आपका लेटर क्या है, देखो लेटर देखो बी है, तो बी की प्लेस वैल्यू दो, दो आना चाहिए। देखो इसमें दो है नहीं है, इसमें है नहीं है, इन दोनों में, तो इन दोनों में होगा। मगर देखो सिंबल की बात आती है, सिंबल तो दोनों यूज़ हुए हैं, पर हमने क्या कहा था, अगर वर्ड में लेटर काउंट करोगे ई वन है तो देखो वर्ड कितने लेटर कितने, एक दो तीन चार, तो जब ई वन है तो एट द रेट आता है, और ऑड है तो हैश आता है, तो मेरा क्या आएगा at the rate D, at the rate two, ये मेरा ऑप्शन नंबर डी होगा। ठीक है, ये आंसर दिया। अगला देखता हूँ अगेन अबो, अबो में देखो कितने आपके लेटर हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो ऑड हो गया तो ऑड के लिए हैश, तो हैश देखो कहाँ पर है, यहाँ पर है, ठीक है, यहाँ नहीं है, इसको काटो, इसको देखो, इन तीनों में से हो सकता है। और इसमें सबसे छोटा लेटर कौन सा, ए है, ठीक है, ए की प्लेस वैल्यू क्या होती है वन, तो डॉलर वन आना चाहिए, ये नहीं है, ये नहीं है, तो ये हो गया ऑप्शन नंबर ई। आगे चलता हूँ, देखो संडे है, संडे में अगेन कितने लेटर हैं, एक दो तीन चार छः, तो इवन है ऑड है, आपको पता है सारे इवन है, तो इवन के लिए मैंने लिया था एट द रेट. और इसमें सबसे छोटा क्या कहते हैं लेटर कौन सा है, ई है, लेटर मतलब साथ दोनों काउंट होते हैं, वोवल भी कंसोनेंट भी, क्या है ए है, तो ए की प्लेस वैल्यू एक है, तो एट द रेट वन कहीं दे रखा है, ये देखो गलत है, ये गलत है, ये गलत है, ये है देखो बी वाला ही है एट द रेट वन। आगे चलता हूँ, क्वेश्चन नंबर नाइन है लाइफ। अगेन लाइफ का देखोगे, लाइफ में देखो लेटर कितने हैं, एक दो तीन चार, यानी कि हैश आएगा। और सबसे छोटा इसमें कंसोनेंट मतलब कंसोनेंट नहीं लेटर कौन सा है, ई है, पाँच, एट द रेट पाँच कहीं दिया है, डी में। लास्ट क्वेश्चन है ऑन, ये तो बड़ा इजी है। तो ऑन में कितने लेटर हैं आपके, दो हैं, तो इवन है, दो ये आएगा। और सबसे छोटा इसमें क्या कहते हैं लेटर कौन सा है, ऑब्वियसली आपको पता है एन ही है, तो एट द रेट एन कहीं दे रखा है मेरा, at the rate N, N की मतलब प्लेस वैल्यू लेनी थी चौदह, यानी कि एट द रेट फोर्टीन ये रहा। तो देखो अब देखो एक क्वेश्चन और दे रखा, ग्यारह क्वेश्चन दे रखे हैं साथ इसमें ऑल है, तो ऑल का भी हम फाइंड कर लेंगे। ऑल में कितने लेटर है, तीन, यानी कि ओड है इवन है, इवन है, इवन नहीं ओड है। और इसका सबसे छोटा लेटर कौन सा है, ए, ए की प्लेस वैल्यू वन है, एट द रेट वन कहीं आ रहा है, देखो ये रहा ऑप्शन नंबर सी। आगे चलते हैं, देखो इस तरीके से हमारी क्लास एंड होती है। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी ये क्लास। अगर एक क्लास पसंद आई तो मेरे इस यूट्यूब यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और इसकी पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel है, यहाँ से ले लेना। ये Telegram channel का ये अंडरलाइन किया, यहाँ से यहाँ तक नाम है। आज की क्लास मैं यहीं पर एंड करता हूँ, फिर नेक्स्ट क्लास में मिलूँगा Coding Decoding के नए Concepts के साथ।